Pushpa Impossible serial के सभी फैंस को मेरा नमस्कार। तो फ्रेंड, आज के एपिसोड में कुछ खास नहीं दिखाया गया है, बस स्टार्टिंग में ये दिखाया गया है कि चौल में सत्यनारायण भगवान की पूजा काफ़ी अच्छे से संपन्न हो जाती है। कुंज वाला दादी जो हैं वो अश्विन और दीप्ति को बहुत अच्छा से आशीर्वाद देती हैं, साथ ही सोनल और मनीष को भी आशीर्वाद देती हैं और सभी लोग फिर चौल के चले जाते हैं। आज के एपिसोड में यह बात खोली गई है कि कुंज वाला मौसी अचानक से पुष्पा की चौल में नहीं आई है पुष्पा के घर पे रहने के लिए, बल्कि यह ये जो है पुष्पा और मनीष की बनी बनाई चाल है। जब वो लोग देखते हैं कि दीप्ति और अश्विन के बीच की दूरी कम नहीं हो रही है और इसके लिए सोनल भी कोई मेहनत नहीं कर रही है, कोई प्रयास नहीं कर रही है, तो चुपचाप पुष्पा और मनीष जो हैं वो प्लान करते हैं कि अगर हमें दीप्ति और अश्विन को मिलाना है तो हमें इसके लिए कुंज वाला मौसी को मनाना होगा और उन्हें सारी बात समझाकर यहाँ लाना होगा। अब आगे के सीन में दिखाया गया है कि किस प्रकार मनीष जी अपनी माँ को ये बताते हैं कि अश्विन ने किस हालात में, किस गुस्से में आकर दीप्ति पर हाथ उठाया, जिसके कारण कि उनके बीच में काफ़ी मुश्किलें आ जाती हैं। यहाँ तक कि पुष्पा बहन जो है अश्विन को घर से बाहर निकाल दी हैं, जिसके कारण अश्विन और दीप्ति के बीच में दूरी आ गई है। तभी बातों ही बातों में कुंज वाला जो है वो अपने बेटे मनीष को बताती हैं कि तेरे पिताजी भी मुझ पर हाथ उठाया करते थे, मैं इस दुख को बहुत अच्छी तरह से समझ सकती हूँ। अपनी माँ के मुँह से ये बातें सुनकर मनीष जी को काफ़ी दुख होता है कि कभी मेरे पिताजी ने भी मेरी माँ पे हाथ उठाया था, लेकिन वो इस बात से तसली तसल्ली उन्हें होती है कि अगर अगर मेरे पिताजी भी मेरी माँ पर हाथ उठाते थे तो कहीं ना कहीं मेरी माँ मैं इस बात को अच्छी तरह से समझेंगी और दीप्ति और अश्विन के बीच में अच्छी तरह से सुलह कराने का प्रयास करेंगी। अब आगे दिखाया जाता है कि रात के वक्त एक ही कमरे में दीप्ति और अश्विन सोए हैं, लेकिन दोनों बेड पे नहीं बल्कि बेड के एक साइड नीचे फर्श पर दीप्ति सोई हुई है और दूसरे साइड फर्श पर अश्विन सोया हुआ है, पर आँखों से नींद बिल्कुल दूर है, दोनों की आँखों में नींद नहीं है। तभी अश्विन दीप्ति के पास उठकर आता है और धीरे से बैठकर उससे माफ़ी माँगता है। वो काफ़ी रोता है और कई बार हाथ जोड़कर माफ़ी माँगता है, लेकिन दीप्ति दूसरे साइड मुंह फेरी हुई है और वो कहती है कि अश्विन, मुझे इस टॉपिक पे तुमसे कोई बात नहीं करना है, तुमने जो किया है उसके लिए मेरे पास तुम्हारे लिए कोई माफ़ी नहीं है। दीप्ति की मुंह से ये बात सुनकर अश्विन को और दुख होता है, वो काफ़ी रोता है, बार बार गिड़गिड़ाता है, लेकिन दीप्ति उसे माफ़ नहीं करती है। वो कहती है कि मैं किसी भी कीमत पे तुम्हें माफ़ नहीं कर सकती हूँ अश्विन, तुम अभी इस वक्त मेरी आंखों के सामने से चले जाओ। दूसरी तरफ पुष्पा जुगल से बार बार पूछती है कि जुगल, मुझे एक बार बता दो कि पिताजी के साथ क्या हुआ था, मैं तो यही जानती हूँ कि उन्हें हार्ट अटैक आया था, लेकिन तुम कह रहे हो कि नहीं, ये हार्ट अटैक स्वाभाविक नहीं थी, तो मुझे इसका राज बताओ। जुगल उसे कहता है कि क्या करोगी सुन के, यह एक लंबी कहानी है। वो कहती है कि नहीं, मुझे सुनाओ। आगे जुगल जो है वो पुष्पा को कई ऐसी बातें बताता है जिससे कि लगता है कि सही मायने में पुष्पा के पिताजी का यानी कि गुरुजी का जो निधन हुआ था वो स्वाभाविक रूप से हार्ट अटैक से नहीं हुआ था। तो आज के एपिसोड में फ्रेंड्स इसे क्लियर नहीं किया गया है। अब आगे के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि दिलीप जो दिलीप सेतलवाड़ से मिलने के लिए पुष्पा जाएगी और उस पर ये आरोप लगाएगी, वो मास्टर जी के साथ जाती है और दिलीप सेतलवार पर अपने पिताजी की हत्या का आरोप लगाएगी और उसे कहेगी कि क्यों मेरे पिताजी के लिए आप सम्मान समारोह किए, क्यों उनके नाम से चौक बना रहे हैं जबकि आपने उनके साथ गद्दारी की है। तो फ्रेंड्स, आगे की कहानी में अब क्या होगा और किस तरह से पुष्पा के पिताजी की मौत का राज खुलेगा, ये हम लोग आगे देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। तो कल फिर मिलती हूँ नए एपिसोड के साथ। मैं अपनी आवाज़ में फिर लेके आऊँगी Pushpa Impossible की कहानी। तब तक के लिए शुभ रात्रि, गुड नाइट, बाय बाय।